कांकिर जिले के बांधे स्थित जिला सहे कारी केंद्र बैंक में खाता धारकों को अपने ही जमा किये पैसे निकलवाने में मुश्किल हो रही है गौरतलाभ है कि प्रदेश सरकार ने एक नवंबर को किसान नया योजना की तिसरी किष्ट का भुकतान किया था किसानों का आरोप है कि 9 बजे के बाद आहरन पर्ची नहीं दिया जाता बैंक खुलने का समय 10 बजे है लेकिन नगदी वितरन 12 से 1 बजे शुरू किया जाता है जिससे रोजाना बैंक के चक्कर लगाने पड़ते हैं किसानों का एक और बड़ा आरोप है कि दुकानों में बैंक का सिल लगा हुआ आहरन पर्ची पैसों में बेचा जा रहा है जो किसानों के लिए एक बड़ी परिशानी बन गई है यह हर रोज 12 एक बजे के बाद जाके क्याश लेंदेन चालो जाता है उसके फाइले कोई लेंदेन भी नहीं कुछ भी नहीं किसान ऐसे 10-20 लोगों का हर रोज मीलता है वाकि बापा चले जाते हैं बजे करीवन एक बजे बारा बारा एक बजे से चलो है मैने जा तो आपना भासन बोल दिये यह पूरा सरा सर घलत है जब मैंने बैंक मैनेजर को पूछा जाके की आप यहां पर वाऊं कीव नहीं देता है यह सालों से होते रहता है सुब नौ बजे के पहले वडरा बाट देते है इसके पहले को शिकायद हुआ था लेकिन हमने इसके पहले जो मैनेजर था उनको मौखिक रूप से बोला उन्होंने बोला ठीक है मैं कारवाई करूँगा शुदार दूँगा लेकिन आज वह हकीकत में पता चल रहा है कि कोई शुदारा नहीं गया है किसान लोगी सिर्शिकर सतायओ कर तो शुदारा विर्टर यहां वाले नहीं किसान लोग यह डोवेड लेते होंगे आगो सामने वालो साने वे उसको देदेगा तो उसको हम क्या विर्शटा में तो आब यसे नियंतराण के लिए तो हम पकानजूर से विपलब कुंडू की रिपोर्ट